हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Rathore electric work centre YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इस बुलेट मोटर के Shoft Bush को बदलना सीखेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम इसे सीरीज बोर्ड के द्वारा चेक करेंगे कि यह मोटर पूरी तरह से सही है कि नहीं। दोस्तों देखिए, सीरीज बोर्ड का बल्ब जल रहा है। तो देखिए दोस्तों, यह मोटर घूम रहा है और इसमें किस प्रकार की आवाज़ आ रही है। इसके शाफ्ट और बुश पूरी तरह से ख़राब हो गए हैं। दोस्तों, हम इसके शाफ्ट और बुश चेंज करेंगे। दोस्तों, यह बुलेट मोटर है जो कि सीलिंग फैन की तरह छत में लटका कर उपयोग में ली जाती है। दोस्तों, यह 2800 आरपीएम में रहती है और इसमें दो पोल में कनेक्शन किए जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके we clamp को इस प्रकार जल्दी से बाहर निकाल लेते हैं और इसके सभी स्टोरों को खोल लेते हैं और इसके स्क्रूओं को निकालने के बाद हम एक बार फिर इसकी मोटर को चेक करते हैं। तो देखिए दोस्तों, रेड वायर हमारा कॉमन वायर है और नीला और पीला वायर यह रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल के हैं। मोटर इसकी पूरी तरह से सही है। इसके दोनों कवर से हम इन बुशों को चेंज करेंगे। यह बुश पूरी तरह से ख़राब हो गए हैं। दोनों कवर से हम बुश को चेंज करेंगे और इसमें लगी हुई इस रोटर की शाफ्ट को भी हम चेंज करेंगे। शाफ्ट भी पूरी तरह से डैमेज हो गई है। हम दोस्तों इस शाफ्ट से इन गैप प्लास्टिक बासर को बाहर निकाल लेते हैं। यह दोस्तों गैप बासर कहलाते हैं जो कि प्लास्टिक के रहते हैं। तो एक पाइप की सहायता से हम दोस्तों इसकी शाफ्ट को इस प्रकार बाहर निकालेंगे। तो रोटर को हम इस प्रकार रखते हैं और एक हथौड़ी की सहायता से इसमें हम ठोकर लगाते हैं तो यह शाफ्ट बड़ी ही आसानी से रोटर से बाहर निकल आती है। तो शाफ्ट हमने रोटर से बाहर निकाल ली है। इस प्रकार से दोस्तों हम इस शाफ्ट को निकाल लेते हैं और अब हम दोस्तों इसमें इस प्रकार नई शाफ्ट को इसमें लगाते हैं। इसको दोस्तों हम ऊपर से एक पाइप रखकर इस पाइप में ठोकर लगाते हैं तो यह शाफ्ट बड़ी ही आसानी से अपनी जगह पर सेट हो जाती है।
तो शाफ्ट हमने इस प्रकार से इसमें लगा ली है। अब दोस्तों हम इसमें इन प्लास्टिक गैप बासरों को भी इस प्रकार से दोनों ओर लगा लेते हैं। तो हमने गैप बासर को इसमें लगा दिया है। अब दोस्तों रोटर का काम पूरा हो गया है। अब हम इसमें बुश लगाकर चेक करते हैं। तो दोस्तों इसमें जीरो चौंतीस नंबर के बुश लगाए जाते हैं। तो यह जीरो चौंतीस नंबर के बुश हैं। दोस्तों अब हम एक सुम्मी और इस ढिबरी की सहायता से हम इस कवर से इन पुराने बुशों को बाहर निकालेंगे। तो इस प्रकार से हम रिपिट को बाहर निकालते हैं। दोस्तों इस प्रकार से हम रिपिट को ठोकते हैं तो रिपिट कवर से बाहर निकल आती है और बड़ी आसानी से बुश बाहर निकल आता है। दोस्तों यह बुश प्रेस पत्ती है और इसके नीचे यह रुई का नब्दा रखा हुआ है, जिसे हम रुई का रिंग भी बोल सकते हैं। दोस्तों इसी प्रकार हम दूसरे कवर का भी बुश बाहर निकालते हैं। तो मैंने इसका भी बुश बाहर निकाल लिया है। यह रुई का रिंग है। और अब दोस्तों हम इसमें नया बुश लगाते हैं। तो रुई के रिंग को रखने के बाद इसके ऊपर से दोस्तों हम इस बुश को रखते हैं। बुश रखने के बाद दोस्तों हम इस रुई के रिंग को ऑयल की सहायता से अच्छी तरह से भिगो लेते हैं, ताकि यह बुश अच्छी तरह से काम करे और इसमें ऑयल का लुब्रिकेशन बना रहे। इसके बाद दोस्तों हम इसमें बुश प्रेस पत्ती को ऊपर रखते हैं और इसके बाद दोस्तों इस कवर को रखकर इसमें हम रिपिट लगाते हैं और रिपिट को ठोकने के बाद यह बड़ी आसानी से अपनी जगह पर लग जाता है और लॉक हो जाता है। दो देखिए दोस्तों मैंने इस प्रकार से इसमें रिपिट लगाई है और एक लोहे की राड की सहायता से इस रिपिट को ठोकूंगा तो यह रिपिट बड़ी आसानी से अपनी जगह पर सेट हो जाएगी। दोस्तों अब हम रिपिट को कवर में लगा लेते हैं। तो किस प्रकार से लगाई जाती है यह भी आप देख लें और आप चाहें तो इसे अपने घर पर भी बड़ी ही आसानी से बुश लगा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने दोनों कवर के इन बुशों को इसमें लगा लिया है और बुश अच्छी तरह से सेट हो गए हैं। दोस्तों, बुश अच्छी तरह से सेट हो गए हैं। अब चलिए दोस्तों, मैं इसकी मोटर में भी इनको लगा लेता हूँ और दोस्तों मैं आपको मोटर को चलाकर भी दिखाता हूँ। दोस्तों, अब हम इस शाफ्ट में ऑयल डालकर इस प्रकार से सेट करेंगे तो हमारा बुलेट मोटर काफ़ी अच्छी तरह से स्मूथली घूमने लगेगा। तो अच्छी तरह से सेटिंग हो गई है। अब दोस्तों मैं एक बार इस मोटर को आपको चलाकर दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने कनेक्शन कर लिए हैं। तो देखिए दोस्तों, मोटर काफ़ी अच्छी तरह से घूमने लगी है और इसमें किसी प्रकार की कोई आवाज़ अब नहीं आ रही है। पहले दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी और यह सही तरीके से घूम नहीं रही थी और इसके आरपीएम भी कम हो गए थे। तो दोस्तों मैंने इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया है। दोस्तों अब यह काफ़ी स्मूथली और काफ़ी स्पीड में वर्क कर रही है, घूम रही है। तो दोस्तों हम इस प्रकार किसी भी बुलेट मोटर के बुश और शाफ्ट बड़ी ही आसानी से बदल सकते हैं। आप इसे अपने घर पर भी बदल सकते हैं।